ओम नमस्षिवाय हर हर महा देव कार्तिक महा के शुकल पक्ष में पढ़ने वाली दूसरी एकादशी को देव उठनी एकादशी कहा जाता है इस बार देव उठनी एकादशी का वरत 12 नुवंबर को रखा जाएगा यह एकादशी बेहद महत्वपून है मानेता है कि इस दिन भगवान विश्णु चार महा तक सोने के बाद जागते हैं इन चार महीनों में भगवान विश्णु के सोने या कहें देवशयन के कारण सभी परकार के मांगलिक कारे वर्जित होते हैं अगवान विश्णु के पुने जागने के बाद ही सभी मांगलिक कारे संपन हो पाते हैं देव जागरन या उत्थान होने के कारण इसको देव उत्थान एकादशी भी कहते हैं देव प्रभोधनी एकादशी देव उठनी ग्यारस के नाम से भी जाना जाता है इस दिन से विवा, ग्रह परवेश, जात करम संसकार, आदी सभी कारे प्रारंब हो जाते हैं देवशेनी एकादेशी के बाद यह वरत सबसे महत्वपुन माना जाता है इस दिन निर्जल या केवल जलिये पदार्थों पर उपवास रखना चाहिए पाप हो जाते हैं नश्ट, एकादेशी के वरत से अशुब संसकार नश्ट हो जाते हैं और मौक्ष की प्राप्ती होती है चंदर दोश, कुंडली में चंदरमा के कमजोर होने की स्थिती में जल और फल खाकर या निर्जल एकादेशी का ववास जरूर रखना चाहिए व्यक्ति यदि सभी एकादेशीों में उपवास रखता है तो उसका चंदर सही होकर मानसिक स्थिती भी सुधर जाती है अशोमेग यग्य एवं रास्य यग्य का फल कहते हैं कि देवो थान एकादशी का वरत करने से हजार अशोमेग एवं सो रास्य यग्यों का फल मिलता है पितर दोश से मुक्ती पितर दोश से पिडित लोगों को इस दिन विधीवत वरत करना चाहिए पित्रों के लिए यह उपवास करने से अधिक लाव मिलता है जिससे उनके पित्र नर्क के दुखों से चुटकारा पा सकते हैं भाग्य हो जाता है जागरत देवुठनी या प्रभोधिनी एकादशी का वरत करने से भाग्य जागरत होता है धन और सिम्रिथी प्राणों के नुसार जो व्यक्ति एकादशी करता रहता है वह जीवन में कभी भी संकटों से नहीं घिरता और उनके जीवन में धन और सिम्रिथी बनी रहती है कथा श्रवन या वाचन इस दिन वरत रखकर देवुठनी एकादशी की पराणिक कथा का श्रवन या वाचन करना चाहिए कथा सुनने या कहने से पुन्ने की प्राप्ति होती है इस दिन शालिगराम के साथ तुलसी का अध्यात्मिक विवादे उठनी एकादशी को होता है इस दिन तुलसी की पुजा का महतव है तुलसी दल अकाल मृत्यू से बचाता है शालिगराम और तुलसी की पुजा से पितर दोश का शमन होता है विश्णु पूजा इस दिन भगवान विश्णु या अपने इश्ट देव की उपासना करना चाहिए इस दिन ओम नमो भगवते वासु देवाय नम मंतर का जाब करने से लाब मिलता है कार्तिक महा के शुकल पक्ष की एकादशी को देव उठनी एकादशी देव उठनी ग्यारस प्रबोधनी एकादशी के नाम से जाना जाता है तो इस दिन कथा शुरुण करने या पढ़ने से आपकी सभी मनोकामनाई पुर्ण हो सकती है तो आपको इस वीडियो में हम तीन कथाएं पुरानिक कथाएं सुनाने जा रहे हैं तो पहली कथा है कथा प्रारम करने से पहले बोलिए विश्नु भगवान कीजै दुलसी शालिगराम महाराज कीजै लक्षमी माता कीजै एक राजा के राज्ये में सभी लोग एकादशी का वरत रखते थे प्रजा तथा नोकर चाकरों से लेकर पश्वों तक को एकादशी के दिन अन नहीं दिया चाता था एक दिन किसी दूसरे राज्ये का एक व्यक्ती राजा के पास आकर बोला माहराज किरपा करके मुझे नोकरी पर रख लें तब राजा ने उसके सामने एक शर्त रखी की ठीक है रख लेते हैं किन्तु रोज तुम्हें खाने को सब कुछ मिलेगा पर एकादशी को अन नहीं मिलेगा उस व्यक्ती ने उस समय हां कर ली पर एकादशी के दिन जब उसे फलाहार का समान दिया गया तो वह राजा के सामने जाकर गड़ गड़ाने लगा माहराज इससे मेरा पेट नहीं भरेगा मैं भूखा ही मर जाओंगा मुझे अन दे दो राजा ने उसे शर्त की बात याद लाई पर वह अन छोड़ने को राजी नहीं हुआ तब राजा ने उसे आटा दाल चावल आदी दिये वह नित्ते की तरह नदी पर पहुंचा और सनान कर भोजन पकाने लगा जब भोजन बन गया तो वह भगवान को बुलाने लगा आओ भगवान भोजन त्यार है उसके बुलाने पर पितामबर धारण किये भगवान चतरभुज रूप में आ पहुंचे तथा प्रेम से उसके साथ भोजन करने लगे वजन आदी करके भगवान अंतर ध्यान हो गये तथा वह अपने काम पर चला गया पंद्रे दिन के बाद अगली एकादशी को वह राजा से कहने लगा कि माहराज मुझे दुगना सामान चाहिए उस दिन तो मैं भूका ही रह गया राजा ने कारण पूछा तो उसने बताया कि हमारे साथ भगवान भी खाते हैं इसलिए हम दोनों के लिए ये पूरा समान नहीं होता है यह सुनकर राजा को बड़ा आश्चरे हुआ वह बोला मैं नहीं मान सकता कि भगवान तुमारे साथ खाते हैं मैं तो इतना वरत रखता हूँ भूजा करता हूँ पर भगवान ने मुझे कभी दर्शन नहीं दिये राजा की बास सुनकर वह बोला माहराज यदि विश्वास ना हो तो साथ चल कर देख लें राजा एक पेड़ के पीछे चिपकर बैठ गया उस व्यक्ति ने भोजन बनाया तथा भगवान को शाम तक पुकारता रहा परंतु भगवान ना आए अंत में उसने कहा है भगवा यदि आप नहीं आए तो मैं नदी में कूध कर प्रान त्याग दूँगा लेकिन भगवान नहीं आए तब वह प्रान त्यागने के उद्शे से नदी की तरफ बढ़ा प्रान त्यागने का उसका ढृड़ इरादा जान शिगर ही भगवान ने परकट होकर उसे रोक लिया और साथ बैठ कर भोजन करने लगे, खा पी कर वै उसे अपने विमान में बिठा कर अपने धाम ले गए यह देख राजा ने सोचा कि वरत उपवास से तब तक कोई फाइदा नहीं होता जब तक मन शुद्ध ना हो इससे राजा को ग्यान मिला, वह भी मन से वरत उपवास करने लगा और अंत में स्वर्ग को प्राप्त हुआ बोलिए विश्णु भगवाने कीजए, तुल्ची शालिगराम महाराज कीजए चलिए अब आपको एक दूसरी कथा सुनाते हैं, देप्रभोधनी एकादशी वरत की दूसरी कथा एक राजा था, उसके राजे में प्रजा सुखी थी, एकादशी को कोई भी अन नहीं बेचता था सभी फलाहर करते थे, एक बार भगवान राजा की प्रिक्षा लेनी चाही भगवान ने एक सुन्दरी का रूप धारन किया, तथा सडक पर बैठ गए तभी राजा उधर से निकला, और सुन्दरी को देखकर चकित रह गया उसने पूछा, हे सुन्दरी, तुम कोन हो, और यहां इस तरी क्यों बैठी हुई हो तब सुन्दर इस तरी बने भगवान बोले, मैं निराक्षिता हूँ, नगर में मेरा कोई जान पचान वाला नहीं है किस से साहता मांगो, राजा उसके रूप पर मोहित हो गया वह बोला, तुम मेरे महल में चल कर, मेरी रानी बन कर रहो सुन्दरी बोली, मैं तमारी बात मानूंगी, पर तुम्हें राज्य का अधिकार मुझे सोपना होगा राज्य पर मेरा पून अधिकार होगा, मैं जो भी बनाऊंगी, तुम्हें खाना होगा राजा उसके रूप पर मोहित था अतह उसने उसकी सभी शर्ते सविकार कर ली अगले दिन एकादशी थी राणी ने हुकम किया कि बजारों में अन्य दिनों की तरह अन बेचा जाए उसने घर में मास मचली आदी पकवाए तथा परोस कर राजा से खाने के लिए कहा यह देखकर राजा बोला राणी आज एकादशी है मैं तो केवल फलाहार ही करूँगा तब राणी ने शर्त की याद लाई और बोली यहां तो खाना खाओ नहीं तो मैं बड़े राजकुमार का सिर काट लूँगी राजा ने अपनी स्थिती बड़ी रानी से कही तो बड़ी रानी बोली महाराज धर्म ना छोड़ें बड़े राजकुमार का सिर दे दे पुतर तो फिर मिल जाएगा पर धर्म नहीं मिलेगा इसी दुरान बड़ा राजकुमार खेल कर आ गया मा की आँखों में आंसु देखकर वह रोने लगा कारण पूछने लगा तो मा ने उसे सारी वस्तुस्तिती बता दी तब वह बोला मैं सिर देने के लिए तयार हूँ पिताजी के धर्म की रक्षा होगी जुरूर होगी राजा दुखी मन से राजकुमार का सिर देने को तयार हूआ तो रानी के रूप से भगवान विश्नु ने प्रकट होकर असली बात बताई राजन तुम इस कठिन परिक्षा में पास हुए भगवान ने प्रसन मन से राजा से वर मांगने को कहा तो राजा बोला आपका दिया सब कुछ है हमारा उधार करो उसी समय वहाँ एक विमान उत्रा राजा ने अपना राज्य पुत्तर को सौप दिया और विमान में बैठकर परमधाम को चला गया बोलिये विष्णु भगवान की जै तुल्सी शालिगराम महाराज की जै देव उठनी एकादशी के पावन के दिन भगवान शालिगराम और माता तुल्सी का विवाह किया जाता है इस साल देव उठनी एकादशी और तुल्सी विवाह 12 नुवंबर को है हिंदु धर्म के इस दिन का बहुत अधिक महत्व होता है धार्मिक मानेताओं के अनुसार भगवान शालिगराम और माता तुलसी का विवाह करने से विवाहिक जीवन सुख में हो जाता है इस पावन दिन विधी विधान से पूजा अर्चना करिये व्रत कथा का अवश्य ही सुनना चाहिए चलिए अब आपको सुनाते हैं तुलसी शालिगराम विवाह की एक पुराणिक कथा एक बार शिवन ने अपने तेश को समुंदर में फैक दिया उससे एक महाते जसवी बालक ने जरम लिया यह बालक आगे चल कर जलंधर की नाम से प्राकर्मी दैते राजा बना उसकी राजधानी का नाम जलंधर नगरी था अपनी सत्ता के मद में चूर उसने मातालक्षमी को पाने की कामना से युद्ध किया प्रंटु समुन्दर से ही उत्पन होने के कारण माता लक्ष्मी ने उसे अपने भाई के रूप में स्विकार किया वहां से प्राजित होकर वह देवी पारवती को पाने की लालसा से कैलाश परवत पर गया भगवान देवादी देव शिव का ही रूप धर कर माता पार्वती के समीप गया परन्तु मा ने अपने योग बल से उसे तुरंत पहचान लिया तथा वहां से अंतरध्यान हो गई देवी पार्वती ने क्रोधित होकर सारा वरतांत भगवान विश्नु को सुनाया जालंधर की पत्नी वरिंदा अत्यंत पती वरता इस्त्री थी उसी के पती वरत धरम की शक्ती से जलंधर ना तो मारा जाता था और ना ही पराजित होता था इसलिए जलंधर का नाश करने के लिए वरिंदा के पती वरत धरम को भंग करना बहुत आवशक था इसी कारण भगवान विश्णू रिशी का वेश्धारण कर वन में चा पहुंचे जहां वरिंदा अकेली भ्रमन कर रही थी भगवान के साथ दो मायावी राक्षस भी थे जिने देखकर वरिंदा भहबीत हो गई रिशी ने वरिंदा के सामने पल में दोनों को भसम कर दिया उनकी शक्ति देखकर वरिंदा ने कैलाश परवत पर महादेव के साथ युद कर रहे अपने पती जालंधर के बारे में पूछा रिशी ने अपने माया जाल से दो वानर प्रकट किये एक वानर के हाथ में जालंदर का सिर था, तथा दूसरे के हाथ में धड़, अपने पती की यह दशा देख कर व्रंदा मुर्चित होकर गिर पड़ी, होश में आने पर उन्होंने रिशी रुपी भगवान से विंती की, कि वह उसके पती को जीवित करें, भगवान ने अपनी म का तनिक भी आभास ना हुआ, जालंदर बने भगवान के साथ विरिंदा पती वरता का वेवार करने लगी, जिससे उसका सतित्व भंग हो गया, ऐसा होते ही विरिंदा का पती जालंदर युद्ध में हार गया, इस सारी लिला का जब विरिंदा को पता चला, तो उसने क्रो और शालिगराम पत्थर बन गए, श्रिष्टी के पालन करता के पत्थर बन जाने से ब्रहमांड में असंतुलन की स्थिती हो गई, यह देखकर सभी देवी देवताओं ने विरिंदा से प्रातना की कि वह भगवान विश्नु को श्राप मुक्त कर दे, विरिंदा ने अने सतित्व के कारण मुझे लक्ष्मी से भी अधिक प्रिये हो गई हो, अब तुम तुलसी के रूप में सदा मेरे साथ रहोगी, तब से हर साल कार्तिक महिने के देव उठावनी एकादशी का दिन तुलसी विवा के रूप में मनाया जाता है, जो मनुश्य भी मेरे शालि अंधर नाम से विख्यात है, सती वरिंदा का मंदिर महला कोट किशन चंद में स्थित है, कहते हैं कि इस स्थान पर एक प्राचिन गुफा भी है, जो सीधी हरिदवार तक जाती है, सच्चे मन से चालिस दिन तक सती वरिंदा देवी के मंदिर में पुजा करने से सभी मनौर भीत तुलसी और गंगा जल मुख में रखकर निकल जाते हैं, वह पापों से मुक्त होकर वेकुंदधाम को प्राप्त होता है, जो मुनश्य तुलसी वह आवलों की चाया में अपने पितरों का शिराद करता है, उसके पितर मौक्ष को प्राप्त हो जाते हैं बोलिये तुलसी शालिक राम महाराज की जै विश्नो भगवान की जै लक्ष्मी माता की जै